सुरक्षा सब्ता के अंतरगत लोगवणी सभाक्ष में किया गया कारिशेलह का आयोजन आपको बता देकि कचेरी परिश्टर इस्तित लोग सभाक्ष में सड़क्ष सुरक्षा सब्ता के अंतरगत थे Espat ट्रैफिक वीडी चोरस्या के अध्यक्ष्टा में एक आलश्यार का उजन किया गया है कालश्यार के दोरान ही ARTO प्रवत्ता शिरी विनेत कुमान बीश्रा परिपहन विभाग से जुड़ी समस्त है अधिकारी और मोटरसाइकल डील मजूद रहे इसके दोरान ही वीचार्ज वीशर्म किया गया है किस तरह से हम सड़क दुरगटना होने वाली विदिक को रोख सके लोगों की जान भी बच सके इसके दोरान ही बैठक किये गए विभीन विभाग के अधिकारियों ने अपने वीचार रखे है इसका दोरान ही एसपी ट्रैफिक भी वीच और रस्या ने बताया है कि सड़क पर जो दुरगटना होती है उद्रगटना को कैसे बचा सके है इसके सबन्द में कारिशाला का एजन किया गया है आज गया ट्रांस्पोर्टर और नगर के उमीदवार डीलर लोग भी मजूद रहे है आप देख सकते फ्राइंपिके न्यूश चानल के लिए पमन अगरवाल की खास रिपोर्ट बुजाफर नगर से अगर देखें यह सड़क सुरच्छा समंधी यह शत्रा तारीक को यह पहले दिन की एक कारिशाला है जिस पे हमारा यह उद्देश है कि सड़क सुरच्छा के संबंध में बिध्विन जो स्टेक होल्डर्स हैं जैसे हमारी एजंसी के लोग हैं हमारे पुलिश अदिकारी गड़ हैं हम लोग हैं आप पत्रकार हैं और कोई भी सामान विक्ति है वो अपने सुझाओ अपना अनुभव और किस प्रकार से हम इसमें कमील आ सकते हैं वो सेयर करें और इसको हम ब्योभर में इसको लागू भी न जो जो इतनी संख्या में बेताहसा ब्रद्धी हो गई है दुर घट्नाओं में भी कमी आए म्रत्यु मं में अच्चा करता हूं मीद करता हूं कि इस ए प्रारभी कि पहले दिन में हम जिस संकल्प के साथ इस कारिकाला से सरकों पर जो दुर्गहटनाय होती है उससे कैसे बचा जाए इस सम्मंद में रोड सेफटी का एक कारिशाला है जिसमें टास्क वोटर्स और भी जिम्हेदार लोग नंगरपाल किया कि रोड़ वेज का रही है आयटियो सहब लोग इकठे हुए है और कोशी से की जा रहे है कि दुर्गहटनायों को मिनमम किया जाए या सून के लेवेल पर लिए लाए रहे हैं सर मिटिंग तो हर अफ्ते मिटिंग होगी पिछले अफ्ते मिटिंग होगी तो कुछ निकलता है नहीं है जा कर रहा है रेजल्ट इसलिए नहीं निकलता है कि आप लोग भी यही बैठे है और आप लोग भी बाहर देखे जाते हैं तो इन नियमों को पता नहीं वजा क्या है वा लेटिस्ट न्यूस देखने के लिए प्राइम ब्रेकिंग न्यूस चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले और साथ ही डेली अपडेट्स पाने के लिए बैल आइकन को प्रेस करें हुआ हुआ है